हेलो एवरीवन, आज हम पार्ट 16 पर्यावरणीय मुद्दे इस चैप्टर के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने वाले हैं जो कि बोर्ड एग्जाम में अक्सर बार-बार रिपीट होते हैं। तो देखिएगा, पार्ट 16 है पर्यावरणीय मुद्दे। शुरू करते हैं आज, ये आपका फाइनल चैप्टर होगा, उसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा। तो देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया हुआ है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 5 सितंबर, ऑप्शन बी 5 जून, ऑप्शन सी 5 मई, ऑप्शन डी 5 अगस्त। तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है 5 जून को। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 16 सितंबर, ऑप्शन बी 13 सितंबर, ऑप्शन सी 25 सितंबर, ऑप्शन डी 5 सितंबर। तो ये होगा विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न में से किसकी मोटाई को डॉब्सन यूनिट में मापा जाता है? डी यू यूनिट, डॉब्सन यूनिट में किसको मापा जाता है? ऑप्शन ए समताप मंडल की मोटाई, ऑप्शन बी क्लोरोफ्लोरोकार्बन की मोटाई, ऑप्शन सी ऑक्सीजन की मोटाई या ऑप्शन डी ओजोन की मोटाई। तो डॉब्सन यूनिट में मापा जाता है ओजोन परत की मोटाई। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दे रखा है, सन उन्नीस सौ सत्तासी, सन उन्नीस सौ सत्तासी में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किसके नियंत्रण के लिए किया गया था? ऑप्शन ए ई वेस्ट का निपटान, ई मत, ई वेस्ट मतलब है इलेक्ट्रॉनिक कचरा, तो इलेक्ट्रॉनिक कचरा का निपटान। Option B green house gas के नियंत्रण के लिए, ऑप्शन सी ओजोन क्षरण के नियंत्रण के लिए, ऑप्शन डी जियो के परिवहन के नियंत्रण के लिए। तो सन उन्नीस सौ सत्तासी में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किसके नियंत्रण के लिए किया गया था? तो ये किया गया था ओजोन क्षरण के नियंत्रण के लिए। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ओजोन क्षरण का नियंत्रण। अगला क्वेश्चन है, हिम अंधता या स्नो ब्लाइंडनेस किसके द्वारा होती है? ऑप्शन ए यूवी यानी अल्ट्रावायलेट बी विकिरण के द्वारा, ऑप्शन बी अवरक्त विकिरण के द्वारा, ऑप्शन सी निम्न ताप के द्वारा, ऑप्शन डी उच्च ताप के द्वारा। तो हिम अंधता या स्नो ब्लाइंडनेस जो होती है वो होती है अल्ट्रावायलेट बी विकिरण के द्वारा। अल्ट्रावायलेट विकिरण भी दो प्रकार की होती है, ए और बी, जिसमें से एक कम हानिकारक होती है और बी अधिक हानिकारक होती है। तो अल्ट्रावायलेट बी विकिरण के द्वारा ये हो जाएगा हिम अंधता या स्नो ब्लाइंडनेस।
अगला क्वेश्चन है, सन उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरो, सन उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरो में विश्व पृथ्वी सम्मेलन किसके द्वारा, सॉरी किसके लिए किया गया था, क्यों किया गया था ये? ऑप्शन ए ग्लोबल वार्मिंग के लिए, ऑप्शन बी जैव विविधता संरक्षण के लिए, ऑप्शन सी ओजोन संरक्षण के लिए, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो रियो डी जेनेरो में जो विश्व पृथ्वी सम्मेलन हुआ वो हुआ जैव विविधता संरक्षण के लिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, किस प्रोटोकॉल का उद्देश्य सी एफ सी एस अर्थात क्लोरोफ्लोरोकार्बन के उत्सर्जन को कम करना था? Option A Montreal protocol, option B Kyoto protocol, option C Gothenburg protocol, option D Geneva protocol. तो C F C S chlorofluorocarbon के उत्सर्जन को कम करने का जो प्रोटोकॉल था वो था Montreal protocol. C F C S chlorofluorocarbon कम उत्सर्जित होगा तो ओजोन क्षरण कम होगा और ओजोन क्षरण के कम को करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल था? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, जल में नाइट्रेट की अधिकता, जल में नाइट्रेट की अधिकता से कौन सा रोग होता है? Option A blue baby syndrome, option B itai syndrome, option C blackfoot syndrome, option D इनमें से कोई नहीं। तो जल में नाइट्रेट की अधिकता से होता है blue baby syndrome. Option A इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, पॉलीथीन के महीन चूर्ण का उपयोग किसमें किया गया? तो पॉलीथीन का महीन चूर्ण होता है पॉलीब्लेंड। पॉलीब्लेंड का उपयोग किसमें किया गया? ऑप्शन ए प्लास्टिक थैली बनाने में, ऑप्शन बी सड़क निर्माण में, ऑप्शन सी नालियां बनाने में, ऑप्शन डी उर्वरक बनाने में। तो पॉलीब्लेंड का उपयोग किया गया है सड़क निर्माण में। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, इटाई इटाई सिंड्रोम किससे होता है? इटाई इटाई सिंड्रोम एक प्रकार का विकार है, तो ये किससे होता है, किसकी अधिकता से होता है, किसके प्रदूषण से होता है? ऑप्शन ए कैडमियम प्रदूषण से, ऑप्शन बी नाइट्रेट प्रदूषण से, ऑप्शन सी आर्सेनिक प्रदूषण से, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी से। तो इटा इटाई सिंड्रोम जो होता है वो होता है कैडमियम प्रदूषण से। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दे रखा है, ओजोन के विकृतीकरण का उत्प्रेरक है। Option A oxygen, option B carbon, option C iron, option D chlorine. तो ओजोन के विकृतीकरण का जो कारण है, जो उत्प्रेरक है, वो है क्लोरीन। क्लोरीन के द्वारा ओजोन का विघटन होता है, जिससे क्या होता है, ओजोन क्षरण होता है।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की और अगला क्वेश्चन दे रखा है कि जलीय खाद्य श्रृंखला, यानी कि जल में बनने वाली खाद्य श्रृंखला, तो जलीय खाद्य श्रृंखला में डीडीटी की सांद्रता किसमें अधिकतम होगी? ऑप्शन ए दे रखा ईल में, ऑप्शन बी दे रखा है पादप प्लवक में, ऑप्शन सी दे रखा है समुद्री पक्षी में, ऑप्शन डी दे रखा है केकड़े में। तो देखिए सबसे पहले जल में जो छोटे छोटे पादप प्लवक होंगे, इन पादप प्लवकों को खाती है ईल, यानी छोटी मछली खाती है ईल, ठीक है, ईल खाएगी। ईल जो छोटे जीव है पादप प्लवक, तो इन पादप प्लवक को ईल ने खाया, ईल को कौन खाएगा? केकड़ा खाएगा, और उन केकड़े को कौन खाएगा? समुद्री पक्षी खाएगा। तो उच्चतम पोषक स्तर अर्थात जो अंतिम पोषक स्तर होगा उसमें सबसे ज्यादा डीडीटी की मात्रा होगी। तो यहाँ पर समुद्री पक्षी क्या है? उच्चतम पोषी स्तर है, इसलिए डीडीटी सांद्रता समुद्री पक्षी में सबसे ज्यादा होगी। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दे रखा है किस गैस की कमी से त्वचा कैंसर के अवसर बढ़ जाते हैं? ऑप्शन ए अमोनिया के द्वारा, option B methane, option C oxygen, option D ozone. तो किस गैस की कमी से? तो यहाँ पर ओजोन की कमी होगी तो अल्ट्रावायलेट जो रेज है वो तुरंत सीधी आएगी और सीधे आने पर हमारी स्किन को उससे त्वचा कैंसर होने का चांस ज़्यादा रहेगा। तो ओजोन के कारण यानी ओजोन गैस की कमी के कारण त्वचा कैंसर के अवसर बढ़ जाते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की और अगला क्वेश्चन दे रखा है कि संयुक्त वन प्रबंधन यानी कि J F M joint forest management की धारणा भारत में कब प्रस्तावित की गई? ऑप्शन ए 1970, ऑप्शन बी 1980, ऑप्शन सी 1990, ऑप्शन डी 1960। तो जे एफ एम की जो धारणा प्रस्तावित की गई 1980 में, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की और अगला क्वेश्चन है सुपोषण या यूट्रोफिकेशन में किसकी कमी हो जाती है? ऑप्शन ए भोजन की, ऑप्शन बी जल की, ऑप्शन सी ऑक्सीजन की, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सुपोषण या यूट्रोफिकेशन में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, क्योंकि जलीय जीव जो अंदर की तरफ है, जैसे अगर यहाँ पर छोटे-छोटे पादप प्लवक या अंदर जो रहने वाले जलीय पौधे हैं उनकी मात्रा बढ़ेगी तो जल की तली पर ऊपर तक ये अपना पूरा का पूरा आवरण बना लेंगे, जिससे जल में रहने वाले जीवों को ऑक्सीजन की कमी होगी। तो इसी को कहते हैं सुपोषण या यूट्रोफिकेशन। अगला क्वेश्चन है डीडीटी की सांद्रता का बढ़ना क्या कहलाता है? ऑप्शन ए जैव अपकर्षण, ऑप्शन बी जैव आवर्धन, ऑप्शन सी जैव रूपांतरण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो डीडीटी की सांद्रता का बढ़ना जैव आवर्धन या बायोमैग्निफिकेशन कहलाता है, बायोमैग्निफिकेशन या जैव आवर्धन कहलाता है।
ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, पर्यावरण प्रदूषण का सूचक है। ऑप्शन ए शैवाल, ऑप्शन बी कवक, option C lichen, option D उपरोक्त सभी। तो जहां पर पर्यावरण प्रदूषण ज्यादा होता है वहां पर लाइकेन नहीं पाए जाते, इसीलिए लाइकेन को पर्यावरण प्रदूषण का सूचक कहते हैं। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक है कौन सा है? Option A sulphur dioxide, option B nitrogen dioxide, option C दोनों, ऑप्शन डी हाइड्रोजन डाइऑक्साइड। तो देखिए SO2 जो होती है वो जल से क्रिया करके H two S O four बनाएगी, अम्लीय वर्षा का कारण बनेगी। साथ ही साथ जो NO2 होता है ये भी क्या करता है, ये भी जल से क्रिया करके और HNO3 बनाता है। तो इन दोनों की वजह से क्या होता है, अम्लीय वर्षा मुख्य तौर पर होती है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दे रखा है कि निम्न में से द्वितीयक प्रदूषक है। द्वितीयक प्रदूषक का मतलब होता है ऐसे प्रदूषक जो अपनी मूल अवस्था से आगे नए रूप में बदल जाते हैं, तो वो द्वितीयक प्रदूषक होते हैं। तो सल्फर डाइऑक्साइड ये द्वितीयक प्रदूषक नहीं है, परऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट ये है, और हाइड्रोकार्बन नहीं है, पीड़कनाशी नहीं है। तो पर ऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट या इसे कहते हैं P A N, P A N, इसी को बोलते हैं परऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट। ठीक है, ये एक प्रकार का द्वितीयक प्रदूषक है। अगला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? ऑप्शन ए उन्नीस सौ सत्तर, सॉरी उन्नीस सौ इकहत्तर, ऑप्शन बी उन्नीस सौ बहत्तर, ऑप्शन सी उन्नीस सौ तिहत्तर, ऑप्शन डी उन्नीस सौ चौहत्तर। तो चिपको आंदोलन जो शुरुआत हुआ ये हुआ उन्नीस सौ चौहत्तर में। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दे रखा है, मिनी माटा रोग किसके द्वारा होता है? ऑप्शन ए डी डी टी से, ऑप्शन बी एच जी से, ऑप्शन सी ए एस से, ऑप्शन डी सी डी से। डी डी टी से, ऑप्शन बी एच जी मतलब मरकरी या पारे से, ऑप्शन सी ए एस यानी आर्सेनिक से, ऑप्शन डी सी डी या कैडमियम से। तो मिनी माटा रोग जो होता है ये खाड़ी देशों के ऐसे लोग जहां पर जल में मरकरी की मात्रा ज़्यादा होती है तो समुद्री जल से यह मरकरी समुद्री मछलियों में जाता है, और ये मरकरी या पारा जब समुद्री मछलियों और जलीय जीवों में जाता है तो ऐसे जलीय जीवों को खाने पर उनसे जो रोग होता है तो ये होता है मिनीमाटा रोग। तो ऐसे लोगों में कौन सा रोग होगा? मिनीमाटा। तो ऑप्शन बी सही उत्तर होगा इसका। अगला क्वेश्चन है, धान के खेत से निकलने वाली कौन सी गैस है जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार होती है? धान के खेत यानी चावल के खेत में कौन सी गैस बनती है जो ग्लोबल वार ग्लोबल वार्मिंग वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है? तो ऑप्शन ए मीथेन या methane, option B carbon dioxide, option C hydrogen sulphide, option D इनमें से कोई नहीं। तो धान के खेत में बनती है methane gas C H four, और इसी सी एच फोर के द्वारा क्या होता है? इसी सी एच फोर के द्वारा ग्रीन हाउस इफेक्ट यानी कि ग्लोबल वार्मिंग इफेक्ट होगा, वैश्विक उष्णन होगा। ये हो जाएगा ऑप्शन ए इसका सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल के किस भाग में सुरक्षात्मक ओजोन परत पाई जाती है? Option A ionosphere, option B troposphere, option C stratosphere, option D इनमें से कोई नहीं। तो स्ट्रेटोस्फीयर या समताप मंडल में सुरक्षात्मक ओजोन परत पाई जाती है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक कहाँ होता है या कहाँ हुआ है? ऑप्शन ए भारत में, ऑप्शन बी यूरोप में, ऑप्शन सी अफ्रीका में, ऑप्शन डी अंटार्कटिका में। तो ओजोन छिद्र का सर्वाधिक निर्माण यानी ओजोन छिद्र कहाँ बढ़ रहा है? ऑप्शन डी अंटार्कटिका महाद्वीप में। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा, निम्न में से कौन समस्यात्मक जलीय खरपतवार है? ऐसा कौन सा जलीय खरपतवार है जो समस्या बनी हुई है? Option A Wolffia, option B Azolla, option C Trapa, option D Eichhornia. तो जलकुंभी का ही नाम है आइकोर्निया क्रेसिपस, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा। जलकुंभी क्या एक प्रकार का समस्यात्मक जलीय खरपतवार है, इसी को बंगाल का आतंक भी कहते हैं, जो कि तीव्र गति से पूरे के पूरे जलीय स्रोतों में फैल चुका है। अगला क्वेश्चन है, डी डी टी का विस्तृत रूप है। डी डी टी का विस्तृत रूप कौन सा है? Dichloro diphenyl trichloro ethane, option B dichloro diethyl trichloro methane, option C dichloro diethyl trichloropropane, option D dichloro diphenyl trichloromethane. तो देखिए डी डी टी का विस्तृत रूप जो होगा वो होगा डाइक्लोरो डाइफेनिल और ट्राइक्लोरो एथेन। क्या होगा डी डी टी में? डाइक्लोरो डाइफेनिल और ट्राइक्लोरो एथेन। फेनिल को ध्यान रखना है कि डाइफेनिल होगा और लास्ट में एथेन आएगा, ट्राइक्लोरो एथेन आएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा डी डी टी का फुल फॉर्म। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग गैस नहीं है? नहीं पूछा है, ठीक है। सी ओ टू ये तो सबसे ज़्यादा होगी, सी एच फोर मैथेन भी होगी, सी एफ सी एस भी होगी और ओ टू, ओ टू नहीं होगी, तो ग्लोबल वार्मिंग गैस नहीं होगी। ठीक है, नहीं पूछा है, नहीं, तो कौन सी गैस नहीं है? ये ऑक्सीजन जो है वो ग्लोबल वार्मिंग गैस नहीं है। ठीक है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग गैस है? अब की बार पूछा क्या है, कौन सी गैस है? Option A N two O, option B N S three, option C O three, option D इनमें से कोई नहीं। तो निम्न से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग गैस है? तो ये हो जाएगा N two O, nitrous oxide. इसके अलावा भी जो होती है वो होती है एक तो कार्बन मोनोऑक्साइड सी ओ और एक होती है एन ओ टू। ये भी क्या है भाई? ग्लोबल वार्मिंग गैस है। तो ग्लोबल वार्मिंग गैस में सी एच फोर होती है, ठीक है, सी ओ टू होती है और C F C S chlorofluorocarbon होती है, सी एफ सी एस, ठीक है। इसके अलावा C O carbon monoxide, N O two nitrogen dioxide और N two O nitrous oxide, ये सभी की सभी क्या है? ग्लोबल वार्मिंग गैस है। तो ऑप्शन में यदि पूछे या डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे कि ग्लोबल, ग्लोबल वार्मिंग गैस कौन कौन सी है, तो C H four, C O two, C F C S, C O, N O two, N two O, ये सभी क्या है? ग्लोबल वार्मिंग गैस है। ओके दोस्तों, आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से ब्लैक फुट रोग किसके द्वारा होता है? Option A mercury, option B nitrate, option C DDT, option D arsenic. तो ब्लैक फुट जो रोग होता है वो होता है आर्सेनिक के द्वारा। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, जैवावर्धन के कारक है, किसके द्वारा जैवावर्धन हो रहा है? ऑप्शन ए डीडीटी के द्वारा, ऑप्शन बी पारा या मरकरी के द्वारा, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो डीडीटी और पारा दोनों ही जैवावर्धन के कारक है, अर्थात ऑप्शन सी दोनों के द्वारा जैवावर्धन हो रहा है। यानी रसायनों का सांद्रण बढ़ जाना, उच्च पोषक स्तर में रसायनों का सांद्रण बढ़ जाना, यही क्या कहलाएगा? जैवावर्धन। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये क्लास पसंद आई होगी और अब आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यदि आप नए हो तो। Okay, thank you.